Hello friends, welcome to my channel. तो फिर आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Sylvia Plath की लिखी हुई पोएम मिरर। ये पोएम एक रिडल जैसी लिखी हुई है। रिडल का मतलब होता है पहेली। तो पहेली में कहीं भी मिरर का नाम नहीं लिया गया है, लेकिन जैसे जैसे हम पढ़ते जाएँगे आपको रियलाइज़ होगा कि इस पोएम में जिसको दर्शाया गया है वो मिरर ही है, एक आईने के बारे में है। एक आईना जो है वो अपने बारे में कह रहा है। अब आप सोच रहे होंगे आईना तो निर्जीव होता है, वो कैसे अपने बारे में कह सकता है? तो फिर ये जो है एक इमेजिनेशन है, एक इल्यूजन है कि लाइक अगर आईना भी हमारे जैसा सोच समझ सकता, आईना भी हमारे जैसा बोल सकता, महसूस कर पाता, तो फिर वो कैसा होता। इस टाइप की चीज़ को बोलते हैं लिटरेचर में पर्सनिफिकेशन, जो कि एक लिटरेरी डिवाइस है। पर्सनिफिकेशन में यही होता है, किसी भी निर्जीव चीज़ को या फिर किसी एनिमल को या किसी प्लांट को जिसमें इंसान के कैरेक्टर्स और इमोशंस नहीं होते, उसको वैसा दिखाया जाता है जैसे कि वो इंसानों जैसा सोचता है, इंसानों जैसे उसके इमोशंस है, वो भी इंसानों जैसा बोल रहा है, महसूस कर रहा है। इस लिटरेरी डिवाइस को या पोएटिक डिवाइस को हम कहते हैं पर्सनिफिकेशन। और लिटरेचर में ये बहुत फेमस है, बहुत जगह में पर्सनिफिकेशन आपको यूज़ होता मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इस पोएम में मिरर को पर्सनिफाई किया गया है। मिरर मिरर भी इंसान जैसा सोच सकता है, बोल सकता है। तो यहाँ मिरर बोल रहा है, I am silver and exact. मैं सिल्वर कलर का हूँ और एग्जैक्ट हूँ, मतलब एक्यूरेट हूँ, पूरा क्लियर हूँ, जो है वही दिखाता हूँ। I have no preconceptions. तो मेरा खुद का कोई व्यू पॉइंट नहीं है, पहले से मन बनाया हुआ कि ये ऐसा है, मैंने जज किया ये वैसा है, वैसा कुछ भी नहीं है। मेरा खुद का कोई व्यू पॉइंट नहीं है, मेरे सामने जो आता है, जो होता है, मैं वही दिखाता हूँ। Just whatever I see I swallow immediately. तो मैं जो कुछ भी देखता हूँ, जो कुछ भी मेरे नज़रों के सामने आता है, मतलब आईने के सामने जो कुछ भी आता है, वो सब मैं निगल जाता हूँ। निगलने का मतलब थोड़ी ना खा जाता है, खाता नहीं है, लेकिन जो मिरर के अंदर जो है, आप मान लो कि वो आईना है, एक मुँह है, खुला हुआ मुँह, उसके अंदर इमेज आ जाता है, मतलब चित्र आ जाता है। तो फिर ऐसा लगता है जैसे इमेज उस मिरर के अंदर हो, मतलब मुँह के अंदर हो। तो फिर उसी को उसने बोला है I swallow immediately. Just as it is unmistaked by love और डिसलाइक। और मैं उसको आप बोल सकते हो कच्चा चबा जाता हूँ, जैसा है वैसा ही मैं उसे निगल जाता हूँ। और मेरे मेरे में क्या है, मेरा खुद का कोई, मैं किसी से प्यार नहीं करता, ना ही मैं किसी का दुश्मन हूँ, ना मैं किसी से नफ़रत करता हूँ कि अगर कोई मेरी पसंद की चीज़ सामने आई, मैं उसे अच्छा करके दिखाऊँगा। कोई मेरी पस, नापसंद की चीज़ आई तो मैं उसे बुरा करके दिखाऊँगा। ऐसा कुछ नहीं है, जो जैसा है मैं वैसा ही दिखाता हूँ। बिल्कुल भी चेंज नहीं करता, अपने हिसाब से मैनिपुलेशन नहीं करता मैं। I am not cruel, only truthful. तो मिरर कह रहा है कि मैं कड़वा नहीं हूँ, मैं निर्दयी नहीं हूँ, मैं सिर्फ सच कहता हूँ। लेकिन कभी-कभी वो बोलते हैं ना, सच कड़वा होता है। मैं सिर्फ सच कहता हूँ, इसीलिए लोग मुझे क्रूएल समझते हैं या फिर निर्दयी समझते हैं, लेकिन मैं निर्दयी नहीं हूँ, मैं सिर्फ सच्चा हूँ। The eye of a little god four cornered. तो फिर मैं एक आँख हूँ। किसका आँख हूँ? एक छोटे से भगवान का आँख हूँ। भगवान क्यों बोला है यहाँ पे? भगवान इसीलिए बोला है क्योंकि भगवान की तरह मिरर पक्षपात नहीं करता है, भगवान की तरह वो हमेशा सच्चाई के साथ रहता है। भगवान की तरह भगवान जो अच्छा करता है, अच्छे के लिए अच्छा फल देते हैं, बुरे के लिए बुरा फल देते हैं। वैसे ही मैं अच्छे इंसान की अच्छी इमेज बनती है मुझमें, बुरे इंसान हो तो बुरी इमेज बनती है। तो उस चीज़ को यहाँ पे रिलेट किया गया है। फोर कॉर्नर्ड मतलब मिरर पक्का यहाँ पे स्क्वायर शेप का है या फिर रेक्टेंगल शेप का है। तो फिर कितना कॉर्नर हुआ? चार कॉर्नर हुआ, तो four cornered. Most of the time I meditate on the opposite wall. अब मिरर कह रहा है कि वो ध्यान भी करता है। किस चीज़ का ध्यान करता है? सामने वाली जो दीवार है, मिरर के, मिरर जिस वॉल में लगा हुआ है, जिस दीवार में, उसके अगले तरफ जो दीवार है उस दीवार का ही पिक्चर आता होगा ना उसमें, ऑफ कोर्स ज़्यादातर वही पिक्चर रहता होगा। तो फिर उसी पे मैं घंटों ध्यान लगाता रहता हूँ। तो अब दीवार कैसी है? It is pink with speckles. तो फिर दीवार जो है पिंक कलर की है और स्पेकल्स है उसमें। स्पेकल्स का मतलब जो स्पॉट्स होता है, स्पॉट स्पॉट्स डिज़ाइन हुआ है। I have looked at it so long. तो फिर मैं इस दीवार को बहुत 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 ज़्यादा टाइम से देख रहा हूँ। इतना ज़्यादा टाइम से देखा है उसने। I think it is part of my heart. देखते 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 इतना लंबा समय हो गया है कि उसको लगने लगा है कि अब वो दीवार उसका खुद का एक हिस्सा है, वो दीवार उसके हार्ट के जैसा है, उसके दिल के जैसा है, क्योंकि वो उससे अलग नहीं हो पा रहा है, हमेशा उसके साथ रहता है, हमेशा उसमें उसकी इमेज रहती है। बट it flickers. तो फिर लेकिन क्या होता है, मैं हमेशा उसको, फिर भी मेरा जो ध्यान है वो बीच बीच में भटक जाता है, मैं हमेशा उसको नहीं देख पाता। क्यों नहीं देख पाता? क्यों वो भटकता है? क्योंकि faces and darkness separate us over and over.
तो यहाँ पे मिरर कह रहा है कि कभी कभी लोगों के चेहरे आ जाते हैं बीच में, कोई आके में आईना देख रहा है। कभी कभी डार्क हो जाता है या अंधेरा हो जाता है, जब लाइट बंद हो जाती है तो फिर हम देख नहीं पाते एक दूसरे को, हम अलग हो जाते हैं। यहाँ पे एक और चीज़ भी आप इंटरप्रेट कर सकते हो। मिरर सपोज़ एक इंसान है तो फिर एक इंसान अगर किसी दूसरे इंसान के साथ, मान लो दीवार एक दूसरा इंसान है, बहुत ज़्यादा टाइम तक रहता है तो फिर हमें उस इंसान से अटैचमेंट होने लगती है। हमें लगने लगता है कि वो इंसान हमारा है, हम उसे मतलब दिल से ज़्यादा दिल मानने लगते हैं, ज़्यादा चाहने लगते हैं, उसकी हमें आदत सी पड़ जाती है। लेकिन जब कोई आता है, कोई हमें अलग कर देता है या कोई परेशानी आती है, मान लो कोई फेस है या डार्कनेस है, डार्कनेस कोई परेशानी आ जाती है जिसकी वजह से बार बार हम उस इंसान से अलग हो जाते हैं, तो उस चीज़ को इंटरप्रेट करके ये दिखाया गया है। Now I am a lake, a woman bends over me. तो अभी मिरर कह रहा है कि अभी मैं एक लेक बन चुका हूँ, एक तालाब बन चुका हूँ और एक औरत जो है वो मेरे ऊपर झुक रही है, मेरे पास आके देख रही है। Searching my riches for what she really is. तो वो मेरे पास आके देख रही है, पूरा ध्यान से देख रही है और ये सोच रही है कि मैं क्या हूँ, वो जानना चाह रही है कि वो कैसी दिखती है। Then she turns to those liars. उसके बाद वो किसकी तरफ देखती है? झूठे लोगों की तरफ। कौन झूठा है यहाँ पे? द कैंडल्स और द मून. तो यहाँ पे मिरर कह रहा है कि कैंडल और चाँद जो है ये सब झूठ है, झूठे हैं, उनकी तरफ देखती है। I see her back and reflect it faithfully. फिर मैं उसे वापस देखता हूँ उस औरत को और मैं पूरा ऑनेस्टली वो जैसी दिखती है उसे वैसी ही इमेज देता हूँ, कुछ भी झूठ नहीं बोलता, कैंडल या मून की तरह झूठ नहीं बोलता, जो दिखता है वो जैसी दिखती है वैसा ही उसको दिखाता हूँ, सच दिखाता हूँ। She rewards me with tears and an agitation of hands. तो फिर सच दिखाने के बदले मुझे क्या मिलता है? मुझे उसके आँसू मिलते हैं इनाम के तौर पे, और उसके जो हाथ है वो शेक होने लगते हैं, कांपने लगते हैं। किस लिए? क्योंकि वो जो है वो ये बर्दाश्त नहीं कर पा रही है। जो इमेज मैंने उसको दिखाया है वो इमेज वो प्रोटेस्ट कर रही है कि नहीं मैं ऐसी नहीं हूँ, मैं ऐसी नहीं दिख सकती। वो सच को, सच उसे कड़वा लग रहा है, वो बर्दाश्त नहीं कर पा रही। I am important to her. तो फिर मैं उसके लिए ज़रूरी हूँ। She comes and goes. तो फिर मैं उसके लिए इतना ज़रूरी हूँ कि वो बार बार आ रही है, बार बार मुझे देख रही है, बार बार जा रही है।
Each morning it is her face that replaces the darkness. तो हर सुबह उसी का चेहरा होता है जो कि अंधेरे के जगह आ जाता है। पहले तो लाइट बंद होती है तो फिर अंधेरा रहता है, लेकिन जैसे ही लाइट ऑन होती है तो वो आके खड़ी हो जाती है मिरर के सामने देखने के लिए। तो फिर उसका चेहरा ही लाइट की जगह लेता है, मतलब डार्कनेस की, अंधेरे की जगह लेता है। In me she has drowned a young girl and in me an old woman. तो फिर मैं एक ऐसा तालाब हूँ जिसमें वो डूब गई थी। कब डूबी थी? जब वो एक यंग गर्ल थी, मतलब एक जवान लड़की थी। वो जवान लड़की थी तब से मेरे अंदर वो डूब गई थी और अभी भी वो बार बार मेरे अंदर डूब रही है, मतलब बार बार मुझमें अपना चेहरा देख रही है, जबकि अभी वो बूढ़ी हो चुकी है, वो ओल्ड वुमन हो चुकी है। Rises towards her day by day like a terrible fish. तो फिर वो धीरे धीरे बूढ़ी होती जा रही है, उसके चेहरे पे झुर्रियाँ आती जा रही है, तो धीरे धीरे उसकी उम्र ढल रही है। तो फिर वो क्या है, वो चीज़ वो बर्दाश्त नहीं कर पा रही है। उसकी जो खूबसूरती थी, जब वो जवान थी, जित जितनी खूबसूरती थी वो वो खूबसूरती उसकी चली गई है, वो चीज़ वो बर्दाश्त नहीं कर पा रही है, इसलिए उसके हाथ कांपते हैं, वो इस सच को एक्सेप्ट नहीं कर पाती है। एक टेरिबल फ़िश, मतलब अगर एक मछली को आप निकाल दो या एक मछली अगर भयानक दिखने लगे या आप उसको पानी से निकाल दो, कैसे छटपटाने लगती है, जैसे उसकी जान जा रही है। तो बोलते हैं ना, औरत की खूबसूरती उसके लिए उसकी जान होती है। औरतों को खूबसूरती के लिए ही ज़्यादातर जाना जाता है। तो फिर उसकी जो खूबसूरती है, जिसके लिए लोग उसे एडमायर करते थे या जिस पे उसको खुद को प्राउड था, वो जा रहा है। उसकी लाइफ भी धीरे धीरे ख़त्म होती जा रही है। बूढ़े पे क्या मतलब है, उसके पास ज़्यादा टाइम नहीं है, उसकी लाइफ भी धीरे धीरे ख़त्म होती जा रही है। तो मुझे उम्मीद है इस पोइम का मेन थीम आपको समझ आ रहा होगा। मेन चीज़ है उम्र का ढलना। उम्र जो है वो ढलता चला जाता है, हम चाहे उसे एक्सेप्ट कर पाए या ना कर पाए, लेकिन उसे ढलना है, वो ढलेगा। लेकिन फिर भी पता नहीं क्यों लोग इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर पाते। दूसरी चीज़, मिरर की तरह जो लोग मिरर की तरह होते हैं, सच्चे होते हैं, जैसे हम हैं वैसा ही हमसे बिहेव करते हैं या वैसा ही हमको बताते हैं कि तुम वैसे हो या ऐसे हो, हम उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर पाते। हमें वो सारी चीज़ें कड़वी लगती है। लेकिन जो लोग हमसे झूठ बोलते हैं, लेकिन उनके झूठ की खूबसूरती देख के, अरे ये अच्छे अच्छा बोल रहा है, हमारी तारीफ़ कर रहा है, ये सोच के हम उसकी तरफ चले जाते हैं।
और जो सच्चे लोग होते हैं उनको हम अकेला छोड़ जाते हैं। क्यों? क्योंकि उसको सज़ा देते हैं हम सच बोलने के लिए, क्योंकि सच कड़वा होता है, हम एक्सेप्ट नहीं कर पाते, लेकिन हमको लगता है कि नहीं ये ख़राब है, इसलिए हम उसको अकेला कर देते हैं। जैसे कि यहाँ पे मिरर अकेला हो गया है क्योंकि उसने सच दिखाया, उसने कोई झूठ नहीं दिखाया। औरत ओल्ड हो गई थी, बूढ़ी हो गई थी, उसने बूढ़ी ही दिखाया उसको। ये चीज़ भी यहाँ पे दी गई है। और मैंने दीवार और मिरर का जैसा कहा कि किसी जब इंसान के साथ बहुत टाइम रहने लगता है तो फिर हमें उसकी आदत पड़ जाती है, उसके साथ अटैचमेंट होने लगती है। वैसे ही मिरर को भी अटैचमेंट होने लगी थी। तो फिर मुझे उम्मीद है कि आपको पोएम अच्छे से समझ में आ गई होगी। जो जो टफ वर्ड्स थे मैंने यहाँ पे नोट कर लिए हैं, आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो या लिख लो कहीं पे। तो आज की वीडियो यहीं पे ख़त्म होती है, मिलते हैं वापस अगली वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, thank you. और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, share तो करना बिल्कुल मत भूलिएगा, और comment में मुझे बताइएगा कि पोएम कैसी लगी आपको। पर्सनली मुझे ये पोएम बहुत ज़्यादा पसंद है, I hope आपको भी अच्छी लगी हो, तो मुझे comment सेक्शन में बताइएगा। और सब्सक्राइब नहीं करते आप, हमेशा भूल जाते हैं, सब्सक्राइब करना है कैसे भी करके, भूलना नहीं।